Hello everyone, welcome to my channel. I am Neha Narang. तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज हम नेट का म्यूज़िक का पेपर सोल्व करने जा रहे हैं जो कि जुलाई 2013 में हुआ था। इसमें 50 क्वेश्चंस हैं जो कि आज हम सोल्व करेंगे। आइए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिद्धेश्वरी देवी किस सांगीतिक विद्या की कलाकार है? ठुमरी, कृति, ध्रुपद या फिर तराना। तो इसका राइट आंसर है ठुमरी। इनका जो जन्म है 1908 में वाराणसी में हुआ था। इनको भारत सरकार द्वारा पद्मश्री की उपाधि से सम्मानित भी किया गया और 17 मार्च 1977 को इनकी मृत्यु भी हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, संगीत परिजात के लेखक हैं अहोबल, लोचन, नारद, तुम्बुरु। तो इसका राइट आंसर है अहोबल। उपज अंग किसे इंगित करता है? तान, सरगम, मीण या फिर लयकारी। तो लयकारी इसका राइट आंसर है। हीराबाई बड़ोदकर किस घराने का प्रतिनिधित्व करती है? जयपुर, दिल्ली, किराना या फिर रामपुर। तो किराना घराने से ये संबंध रखती हैं। हीराबाई बड़ोदकर के जो गुरु हैं अब्दुल करीम खां जी, तो वो भी किराना घराने से संबंध रखते थे, तो इनका भी जो संबंध है वो किराना घराने से है। फिफ्थ क्वेश्चन, पाश्चात्य संगीत में धार्मिक गीतों की रचना कौन सी है? Chamber music, plain song, symphony या फिर जाज संगीत। तो इसका राइट आंसर है सिम्फनी। नेक्स्ट सुमेलित करना है। रति का जो संबंध है वो है आपका श्रृंगार से, हास का जो संबंध है हास्य से, शोक का जो संबंध है करुण से, और क्रोध का जो संबंध है वो है आपका रौद्र से। तो इसका राइट ऑप्शन आपका है फर्स्ट। ग्वालियर में ध्रुपद कला केंद्र कहाँ स्थापित है? हद्दू हस्सू सभागार, माधव संगीत महाविद्यालय, शासकीय माधव संगीत महाविद्यालय, शारदा संगीत महाविद्यालय। तो इसका राइट आंसर है हद्दू हस्सू सभागार। एट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें अभिकथन ए दिया हुआ है, संगीत अब केवल गुरु शिष्य परंपरा या कक्षा की चार दीवारी तक सीमित नहीं है, बल्कि संगीत का उपयोग मानव कल्याण एवं सामाजिक उपयोगिता के लिए करना आवश्यक है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है। तर्क दिया हुआ है कि संगीत अब केवल मनोरंजन का साधन नहीं है, बल्कि समाज की अभिजात वर्ग से भी जुड़ा है और भारतीय संस्कृति के प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका जो है निभा सकता है। तो ये बात भी बिल्कुल ठीक है। तो अभिकथन और आपका जो तर्क है दोनों ही सही है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा आपका फोर्थ। निम्नलिखित गान में से कौन सा रविंद्र संगीत के अंतर्गत नहीं है? तुम्हारो असी में प्राणमन लोए, उरे भाई फागुन लगे छे, एकई वृंते दुटी कुसुम, उरे गृहवासी खोल ध्यान खोल। तो इसका राइट आंसर है आपका सेकेंड, उरे भाई फागुन लगे छे। एकादशी ताल में एकादशी ताल में कितने विभाग हैं? छः, चार, तीन या फिर पाँच। तो इसका राइट आंसर है पाँच।
नेक्स्ट है कि रविंद्रनाथ ने धमार ताल के विभागों को किस रूप में पुनर्व्यवस्थित किया। जैसे कि आपको मैं बता दूं, धमार ताल का जो विभाग है आपका क्या है, पहला विभाग पाँच मात्रा का, फिर दो का, फिर तीन का और फिर चार का। तो इसको जो पुनर्व्यवस्थित किया गया वो था आपका जो पहले पहला विभाग आपका पाँच मात्रा का था, इसको तीन, फिर दो, बाकी वैसे का वैसे दो तीन चार, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका सेकंड ऑप्शन होगा, तीन दो दो तीन चार। ताल रूपकड़ा में कितने खाली अथवा फांक हैं? एक दो तीन जीरो। तो इसका राइट आंसर है तीन। ये जो रूपकड़ा ताल है ये आठ मात्रा की एक विषमपदी ताल है। ये इसमें आपके तीन दो तीन का विभाग है। पहला विभाग तीन मात्रा का, दूसरा दो मात्रा का और तीसरा तीन मात्रा का। थर्टीन क्वेश्चन, रविंद्र संगीत के प्रसिद्ध शिक्षक एवं गायक कौन थे? गिरिजा शंकर चक्रवर्ती, राधिका मोहन गोस्वामी, शैलजा रंजन मजूमदार, ज्ञान प्रकाश घोष। तो इसका राइट आंसर है आपका शैलजा रंजन मजूमदार। फोर्टीन क्वेश्चन देखते हैं, कट प्यादी संख्या का प्रयोग होता है ग्राम मूर्छना जाति पद्धति में, थाट नामकरण में, बहत्तर मेल करता योजना या फिर उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो बहत्तर मेल करता योजना इसका राइट आंसर है। कामवर्धिनी के समरूप कौन सा थाट है, मतलब इसके समान कौन सा थाट है? पूर्वी, खमास, बिलावल या फिर काफी। तो इसका राइट आंसर है आपका पूर्वी। वाटा पे गणपतिम की रचना किसने की? श्यामा शास्त्री, मुथुस्वामी दीक्षितार, पटनम सुब्रह्मण्यम सुब्रह्मण्यम अय्यर या फिर त्यागराज। तो इसका राइट आंसर है आपका सेकंड, मुथुस्वामी दीक्षितार। सेवेंटी क्वेश्चन सुमेलित करना है आपको, ये बोल दिए हुए बताना है किस वाद्य से संबंध रखते हैं। तो जो पहला है आपका, ये आपका संबंध रखता है पखावज से। सेकंड है वो है आपका नकारा से। थर्ड का जो संबंध है वह है आपका तबले से और फोर्थ का जो संबंध है आपके मृदंग से। और इसका राइट ऑप्शन होगा आपका बी। तड़ान का न वर्ण कहाँ बसता है? स्याही पर, लव पर, चाटे पर या फिर हवा में। तो ये चाटे पर बसता है। ताल प्रकाश के लेखक हैं भरत भूषण अग्रवाल, भगवत शरण शर्मा, सत्यनारायण वशिष्ठ, राम नरेश राय। तो इसका राइट आंसर है आपका भगवत शरण शर्मा। दिल्ली घराने के सुप्रसिद्ध तबला वादक रामकुमार मिश्र, मंजू खां, इल्मास हुसैन, लतीफ़ अहमद। तो इसका राइट आंसर है आपका लतीफ़ अहमद। ये दिल्ली घराने के एक तबला वादक हैं, ठीक है। और इनका जो जन्म था वो 1942 में दिल्ली में ही हुआ।
तबला पखावज को पूड़ी में, तबला या पखावज की पूड़ी में कितने घर होते हैं? चार, आठ, सोलह या फिर चौबीस। तो इसका राइट आंसर है आपका सोलह। ठीक है, तबला पखावज, तबला या पखावज में आपके सोलह घर के साथ साथ आठ गट्टे भी लगाए जाते हैं। प्रबंध के द्वितीय भाग को कहते हैं मेलापक, उद्ग्रह, ध्रुव, संचारी। तो मैं आपको बता दूं मेलापक इसका राइट आंसर है। द्वितीय भाग को क्या कहा जाता है? मेलापक, फर्स्ट ऑप्शन राइट होगा। जो प्रबंध की आपकी चार धातुएं होती हैं, पहला भाग आपका उद्ग्रह है, सेकंड आपका मेलापक है और थर्ड आपका है ध्रुव और संचारी आपका संचारी की बजाय अभोग होता है जो कि आपका चौथा भाग होता है। बड़े गुलाम अली खां अपनी बंदिशों में किस उपनाम का प्रयोग किया करते थे? तो वेरी इजी क्वेश्चन है ये, तो सबरंग इसका राइट आंसर है। किस ग्रंथकार ने शुद्ध स्वरों की स्थापना सर्वप्रथम चार तीन दो चार चार तीन दो के श्रुति अंतर पर की? मतंग ने, लोचन, अहुबल या फिर भरत। तो इसका राइट आंसर है आपका भरत ने। सुमेलित करना है, इनके इन कलाकार के घराने दिए हुए हैं, आपको बताना है कि कौन से घराने से संबंध रखते हैं। तो पंडित भीमसेन जोशी जो हैं वो आपके किराना घराने से संबंध रखते हैं। पंडित मल्लिका अर्जुन मंसूर जो हैं ये आपके जयपुर घराने से संबंध रखते हैं। पंडित उल्लास जो हैं ये आपके ग्वालियर घराने से संबंध रखते हैं और विलायत हुसैन खान ये आपके आगरा घराने से संबंध रखते हैं। और ऑप्शन आपका सी राइट है। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पे आ गए हम। वैदिक कालीन बाणवाद्य में कितने तार प्रयुक्त होते थे? सात, नौ, सौ या फिर पच्चीस। तो सौ इसका राइट आंसर है। किस ग्रंथ में राग के तेरह लक्षण बताए गए हैं? बृहदेशी, संगीत रत्नाकर, नाट्यशास्त्र या फिर संगीत परिजात। तो संगीत रत्नाकर में आपके तेरह लक्षण बताए गए हैं राग के। जैसा कि भरत काल में जो लक्षण माने गए थे, मतलब भरत मुनि ने जो लक्षण माने थे वो दस माने थे, लेकिन संगीत रत्नाकर यानी कि जो शारंग देव के द्वारा लिखा गया ग्रंथ है, इन्होंने राग के तेरह लक्षण माने। भरत के जो लक्षण दस थे उनमें तीन लक्षण आपके ऐड कर दिए थे, संन्यास, विन्यास और अंतर्मार्ग, ये तीन लक्षण और जोड़ दिए थे। ठीक है, अब ट्वेंटी एट क्वेश्चन देखते हैं। राग तरंगिणी ग्रंथ के लेखक है पंडित सोमनाथ, पंडित लोचन, पंडित हृदय नारायण देव, पंडित श्री निवास। तो इसका राइट आंसर है पंडित लोचन और ये ग्रंथ जो है आपका पंद्रहवीं शताब्दी में लिखा गया। उदात्त स्वर किन गंधर्व स्वरों से संबंधित है? रेधा, पासा, माने या फिर नी गा। तो इसका राइट आंसर है नी गा। सामवेद में कितनी भक्ति है? चार, छः, पाँच या फिर सात। तो इसका राइट आंसर है पाँच। स्टाफ नोटेशन में प की स्थिति लेजर लाइन से किस लाइन पर होती है? पहली, दूसरी, तीसरी या फिर चौथी। तो दूसरी इसका राइट आंसर है। निम्न श्लोक किस ग्रंथ से उद्धृत किया गया है? तो ये आपको श्लोक दिया गया है, आपको बताना है कि कौन से ग्रंथ से लिया गया है। तो आप ये दोहा जो है खुद से रीड कर सकते हैं, जो श्लोक है ये आपका। बृहदेशी, याज्ञवल्क्य स्मृति, वाक्यपदीय, संगीत मकरंद। तो इसका राइट आंसर है आपका याज्ञ वल्कय स्मृति। थर्टी थ्री क्वेश्चन, राग भूपाली में रे और धा कोमल करने से कौन सा राग बनेगा? भैरवी, विभास, तोड़ी या फिर कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर है आपका विभास। मुल्तानी राग के ऋषभ धैवत को शुद्ध करने से कौन सा राग बनता है? गुजरी, मधुवंती, बिहाग या फिर मारू बिहाग? तो मधुवंती इसका राइट आंसर है। मधुवंती जो आपका राग है तोड़ी थाड़ से उत्पन्न आपका राग है। मियाँ मल्हार तथा सरंग के संयोजन से सृजित राग जयंत मल्हार, नट मल्हार, मियाँ की सरंग या फिर शुद्ध सरंग? तो इसका राइट आंसर है मियाँ की सरंग। मियाँ की सरंग भी जो एक राग है ये आपका काफ़ी थाड़ से उत्पन्न राग है। दोनों गंधार से निर्मित ओड़व राग, दोनों गंधार मतलब जहाँ शुद्ध ग का भी प्रयोग और कोमल ग का भी प्रयोग हो, तो जोग, भोपाली, देशकार या फिर जोगिया। तो जोग जो राइट आंसर है आपका। जोग राग जो आपका खमास थाड़ से उत्पन्न राग तो है, लेकिन इसमें दोनों ग और दोनों नी का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। कोमल गंधार की आंदोलन संख्या बतानी है दो सौ अड़तालीस, दो सौ अट्ठावन, दो सौ अड़सठ, दो सौ अट्ठासी। तो इसका राइट आंसर है डी। निम्न में से कौन सा माइनर कोड है? देखो माइनर कोड में क्या होता है, आपके स्वर क्या रहते हैं, कोमल रहते हैं, ठीक है। आ, तो आप इन स्वरों में से आपको पता है कि कोमल स्वरों की पहचान ही क्या है कि नीचे आ, लेटी रेखा लगाई जाती है, तो इनमें से आपको इजीली समझ में आ भी रहा होगा कि नी और रे के नीचे क्या है, आपके अंडरलाइन है। तो माइनर कोड में आपके स्वर क्या होते हैं, कोमल होते हैं, तो फोर्थ ऑप्शन ही आपका राइट है, पानी रे। उस्ताद मुश्ताक अली खां कितने पर्दों वाला सितार बजाते थे? सोलह, अठारह, सत्रह या फिर उन्नीस? तो इसका राइट आंसर है आपका सत्रह। सितार की जोड़ी के तार पर अटी अथवा अटक से पांचवें पद पर कौन सा स्वर होता है? ग कोमल, म शुद्ध, ग या फिर म तीव्र? तो इसका आपका राइट आंसर है म। इनमें से कौन सा कलर आ, कौन सा कलाकार सितार वादक नहीं है? मुश्ताक अली खां, इमदाद खां, अब्दुल हलीम जाफर खां, अली अकबर खां। तो इसका राइट आंसर है अली अकबर खां। सूची एक को सूची दो से मिलाना है, ये आपके दिए हुई हैं। ध्रुपद, ठुमरी, टप्पा और कव्वाली बताना है कि कौन से ताल में गाया जाता है इनको। तो ध्रुपद जो है आपका चौताल यानी कि चार ताल में गाया जाता है, ठुमरी आपकी दीपचंदी ताल में गाई जाती है, टप्पा की बात करें तो पंजाबी ताल में, और कव्वाली जो है धुमाली ताल में, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन आपका होगा सी। आचार्य भरत ने पुष्कर संज्ञा किस श्रेणी के वाद्यों को दी? घन वाद्य, सुशीर वाद्य, अवनत वाद्य या फिर तत्वाद्य? तो अवनत वाद्य इसका राइट आंसर है। किराना घराने की किस गायिका के नाम पर कर्नाटक राज्य में गुरुकुल की स्थापना की गई? रोशनारा बेगम, गंगूबाई हंगल, हीराबाई बड़ोदकर, सरस्वती बाई राणे। तो इसका राइट आंसर है गंगूबाई हंगल।
फोर्टी फाइव क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से गलत जोड़ी का हमें चुनाव करना है। तानसेन समारोह ग्वालियर में होता है, ठीक है। सवाई गंधर्व संगीत जो समारोह है पुणे में है, बिल्कुल ठीक है। Dover Lane music conference Goa में, तो ये गलत है, ठीक है। तो हमें गलत ही का चुनाव करना है, तो ऑप्शन थर्ड आपका राइट होगा। फोर्थ भी देख लेते हैं, त्यागराज फेस्टिवल है वो आपका थिरुवेयर में होता है, ठीक है। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन, निम्नलिखित राग जोड़ियों में से किस राग जोड़ी का आरोह समान है? बताना है कि आरोह किन दो रागों का समान है। मियाँ मल्हार बहार, भोपाल तोड़ी, बिलास खाने तोड़ी, मियाँ की तोड़ी मुल्तान, यमन कल्याण, पुरिया कल्याण। तो आपका राइट आंसर है सेकंड, भोपाल तोड़ी, बिलास खाने तोड़ी। फोर्टी सेवन क्वेश्चन, सारना चतुष्टयी का जो प्रयोग है सर्वप्रथम किसने किया? मतंग ने, शारंगदेव ने, भरत ने या फिर श्रीनिवास ने? तो इसका राइट आंसर है आपका भरत। फोर्टी एट क्वेश्चन, संगीत सुधाकर ग्रंथ के लेखक है सिंह भोपाल, विदारण्य स्वामी, फकीरुल्लाह, वासुदेव शास्त्री। तो इसका राइट आंसर है आपका, इसका जो आपका राइट आंसर है वो है आपका एक। सुशील वाद्य के जो उनको भारत रत्न मिला था वो था आपके उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, और एक ही ऐसे पर्सन है जिनको मतलब जो सुशील वाद्य बजाते थे और जिनको भारत रत्न मिला। सुशील वाद्य बजाने वाले तो बहुत पर्सन है, लेकिन जिनको भारत रत्न मिला वो आपके एक ही हैं, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, और एक ये आपके एक शहनाई वादक थे।
सिंह भोपाल। राग दर्पण के लेखक है श्रीकंठ दामोदर फकीरुल्ला, भाव भट्ट। तो इसका राइट आंसर है फकीरुल्ला। विमलकांत राय चौधरी द्वारा लिखित ग्रंथ कौन सा है? प्रणव भारती, संगीत समयसार, कलानिधि या फिर भारतीय संगीत कोश। तो फोर्थ ऑप्शन आपका राइट है। Thank you. आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी डाउट है या फिर आपका कोई भी सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thank you. Singh Bhopal. राग दर्पण के लेखक है श्रीकंठ दामोदर फकीरुल्ला, भाव भट्ट। तो इसका राइट आंसर है फकीरुल्ला। विमलकांत राय चौधरी द्वारा लिखित ग्रंथ कौन सा है? प्रणव भारती, संगीत समयसार, कलानिधि या फिर भारतीय संगीत कोश। तो फोर्थ ऑप्शन आपका राइट है। Thank you. आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी डाउट है या फिर आपका कोई भी सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thank you.